चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं जयप्रकाश देवड़ा आपका स्वागत करता हूं Vinay Classes में। दोस्तों, हम कक्षा छह के विषय सामाजिक विज्ञान के इतिहास पाठ से अध्ययन कर रहे थे दोस्तों। आज हम उसी अध्याय के साथ में अगले अध्याय पर जाते हैं सर दोस्तों, वो है हमारा अध्याय पांच, राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य के बारे में आज अपन अध्ययन करने वाले दोस्तों। तो शुरू करते हैं अपन आज का अध्याय दोस्तों। राज्य कैसे बना, राजा कैसे बनते थे, गण क्या थे, गणराज्य क्या होते थे, अश्वमेध यज्ञ क्या होता था, इन सब के बारे में आज अध्ययन करने वाले दोस्तों। तो आप ध्यान से मेरी बातों को सुनना दोस्तों। सबसे पहले मैंने राज्य की बात कही है दोस्तों, तो राज्य का अर्थ अपन कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले किसी एक भू क्षेत्र में जनता का रहना अति आवश्यक है। इसके बाद में उस जनता का अगर मतलब कह सकते हैं जनसंख्या विस्तार होता है, जनसंख्या वृद्धि होती है। इसके बाद में एक बड़े समूह का निर्माण होता है, ये आगे चलकर एक कबीले में बदलता है। अगर अपन ऐसे पुरानी व्यवस्था की बात करें, कबीला, फिर ये कबीला जाकर एक गांव का निर्माण करेगा और एक गांव जाकर एक शहर का निर्माण करेगा और एक शहर बनकर एक जिला बनेगा और एक जिला बनकर एक राज्य का निर्माण करेगा और राज्य बनकर एक देश का निर्माण करेगा। देखिए दोस्तों, अपन कैसे ना एक आराम से एक जनता जनता का टॉपिक लेकर एक पूरे राज्य और राज्य से देश तक अपन इसके बारे में अध्ययन कर सकते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं राजा कैसे बनते थे। दोस्तों, मैं आपके सामने जो चीज लेकर आया उसको ध्यान से सुनना। इन सब का अध्ययन अपन इस अध्ययन इस अपने अध्याय में करने वाले दोस्तों। वर्तमान में हम सरकार का चुनाव मतदान से करते हैं। वर्तमान में जैसे आपने देखा होगा लोकसभा के चुनाव होते दोस्तों, है ना, और आपने देखा होगा राज्यों में भी मुख्यमंत्री के चुनाव होते हैं दोस्तों, है ना। और आपने देखा होगा गांवों में सरपंच के चुनाव भी होते हैं और आपने देखा होगा शहरों में नगर पालिका के भी चुनाव होते हैं दोस्तों, है ना दोस्तों। लेकिन मैं अब बात करने वाला हूं प्राचीन समय में। प्राचीन समय में मैं जनता अपने राजा का चुनाव स्वयं करती थी, है ना। लेकिन कुछ राजा अपनी ताकत के बल पर, शक्ति के बल पर किसी राज्य पर अटैक करके वहां के शासक बन जाते थे दोस्तों, है ना। तो अपन पहले छोटे पॉइंटों के बारे में बात करेंगे, लेकिन बहुत समय पहले शासक या राजा कैसे बनते थे और कुछ राजा जनता द्वारा चुने जाते थे उस समय। परंतु करीब 3000 साल पहले राजा बनने की प्रक्रिया में कुछ बदलाव आए दोस्तों, है ना। लोग बात करते हैं कुछ सेना इकट्ठा करके सेनापति किसी एक भू क्षेत्र पर आक्रमण कर देते थे, आक्रमण, और वहां पर उस क्षेत्र पर अधिकार स्थापित कर लेते थे, है ना। और कुछ महायज्ञों का आयोजन करके, अब देखिए दोस्तों मैं बताना जा रहा हूं यहां पर, जो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला दोस्तों। अब देखो, आक्रमण कर दिया, आक्रमण करने के बाद में वहां के शासक कैसे बनेगा राजा? बड़े बड़े महायज्ञ करेगा, महायज्ञ करने पड़ेंगे किसी भी इस शासक को बनने के बाद में, ताकि जनता का विश्वास उसे प्राप्त हो जाए, है ना। इसके लिए उसे पहले ऐसे महायज्ञों का आयोजन करना पड़ता था दोस्तों, ठीक है। और फिर वे क्या बन जाते थे, वहां के शासक बन जाते थे, है ना। ये सब है ना तीन हजार साल पहले ऐसे परिवर्तन आए दोस्तों, है ना। अपन आज है ना बहुत सारे गणराज्यों के बारे में भी बात करेंगे जो आपके टॉपिक में लिखा हुआ है, गणराज्य और एक संघ, है ना। ये दोनों टॉपिक भी हमारे इसी पॉइंट में है जो वजी में आपको दिखने वाले हैं, वजी संघ में। आज अपन आपको पता होगा सोलह कितने होते हैं, संस्कार होते हैं। देखो एक मानव जीवन में सोलह संस्कार होते हैं, वैसे ही सोलह महाजनपद भी होते हैं दोस्तों। इन्हीं के बारे में भी आज अध्ययन अपन करने वाले दोस्तों। नेक्स्ट अगर बात करें तो दोस्तों अपन अब आगे के पॉइंटों पे बात करते हैं। हाँ, राज्य कैसे बनता था ये हमने अभी अध्ययन किया दोस्तों, लेकिन अपन जन और जनपद और महाजनपद के बारे में भी अपन अध्ययन करने वाले दोस्तों। पहले जन के बारे में बात करते हैं। जनता कबीले से बनती थी और जन का शासक मुखिया होता है। जैसे बात करते हैं दस बीस लोगों ने अपना एक कह सकते हैं बस्ती बसाई और बस्ती जाकर करीबन सौ लोगों की एक बस्ती होगी, उसे अपन क्या कहेंगे, कबीला कहेंगे, है ना। तो यहाँ कबीला अर्थात कबीले में कौन रहेगा, जनता रहेगी दोस्तों, है ना। अब ये जनता, कबीले की जनता किसी एक व्यक्ति को अपना क्या बनाएगी, मुखिया बनाएगी दोस्तों, है ना। तो जन का शासक कौन होता था उस समय, मुखिया होता था, कबीले का शासक मुखिया होगा। अब बात करते हैं जनपद क्या है। जनपद का मतलब बहुत सारे कबीलों को मिलाकर एक गांव का समूह बनता था और वहां उस गांव के समूह के शासक को अपन कहेंगे राजा कहते थे, है ना। मान लेते हैं बहुत सारे यहाँ पर कबीले हैं, है ना। किसी व्यक्ति ने यहाँ पर अटैक किया या आक्रमण किया, आक्रमण करने के बाद में यहाँ अपनी प्रभुत्ता स्थापित कर लिया, अर्थात ये अपने यहाँ अपने आप को इसने शासक घोषित कर दिया, तो ये यहाँ का क्या कहलाएगा, मुखिया कहलाएगा, है ना। मुखिया भी कह सकते हैं अपन इसे, अपन राजा भी कह सकते हैं, है ना। अब बात करते हैं महाजनपद, है ना। अब बात करते हैं थोड़ा उससे पहले जनपद की बात करें तो ये जनपद के जो राजा होते थे ना दोस्तों, कबीलों से गांवों का समूह बना और बहुत सारे गांवों का समूह बनकर एक बहुत बड़ा जनपद बनता था और उस जनपद का मुख्य राजा कहलाता था। अब ये राजा भी क्या करता था, महायज्ञ आयोजित करता था, महायज्ञ। और एक महायज्ञ आएगा जिसका नाम है अश्वमेघ यज्ञ दोस्तों, अश्वमेघ यज्ञ। अश्व का मतलब आपको पता होगा घोड़ा, है ना। अब देखो, किसी जनपद के राजा ने महायज्ञ आयोजन किया, अर्थात अश्वमेध यज्ञ शुरू किया। ये क्या करेगा, एक घोड़ा लेगा, उसके ऊपर अपनी एक निशानी या एक झंडा लगवा देगा और अपने परिवार के या सेनापतियों को उस घोड़े को स्वतंत्र छोड़कर उसके पीछे पीछे जाने का आदेश देगा। अब ये घोड़ा जहां जहां जिस जिस राज्य से होकर निकलेगा, अगर जिस राज्य में होकर निकलेगा, अगर वहां का राजा उस घोड़े को रोकता है, है ना, रोकेगा तो अर्थात ये समझा जाएगा कि ये जो यज्ञ कर रहा है ना महाराज, ये इसको जीत नहीं पाया। तो ये क्या करेंगे, घोड़े के साथ जितने भी सेनापति गए थे इसको हराएंगे और हराने के बाद इसे अपनी अधीनता स्वीकार कराएंगे और आगे जाकर ये घोड़ा वापस स्वतंत्र छोड़कर पूरे देश का भ्रमण करते हुए ये पूरा चक्कर निकालेगा। तब तक जो राजा होता था जनपद का, वो अश्वमेध अश्वमेध यज्ञ करेगा, है ना। और ये अश्वमेध यज्ञ कब संपन्न माना जाएगा, जब घोड़ा बिल्कुल स्वतंत्र होकर वापस अश्वमेध यज्ञ तक आ जाएगा, तब राजा का ये यज्ञ संपन्न होता था। और यज्ञ संपन्न होने के बाद में इस राजा को वास्तविक राजा जनपद का माना जाएगा। तो आपको कितना अच्छे से समझ में आया दोस्तों, है ना। अब बात करते हैं महाजनपद की दोस्तों। बहुत सारे जनपदों को मिलाकर, अर्थात कहते हैं बहुत सारे राज्यों को मिलाकर, बहुत सारे राज्यों को मिलाकर महाजनपद का निर्माण हुआ, है ना। और महाजनपद का राजा भी क्या करते थे, अपने नाम के सिक्के भी ढलवाते थे, है ना। और अगर बात करें, ये जो महाजनपद के राजा अपने आप को सम्राट कहते थे, और सम्राट भी कैसे, बहुत सारे सूर अश्वमेध यज्ञ, सु अगर बात करें राज सूर्य यज्ञ, ऐसे यज्ञ को संपन्न कराने के बाद में ये राजा अपने नाम के आगे चक्रवर्ती सम्राट ऐसी बड़ी बड़ी उपाधियां, है ना, धारण करते थे दोस्तों। तो कितना अच्छा आपको समझ में आया दोस्तों। अब बात करते हैं अपन आगे की, है ना। अब महाजनपदों का उदय कैसे हुआ इसके बारे में अपन चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। करीबन छठी शताब्दी ईसा पूर्व, है ना, आज से करीबन अगर बात करें तो ये छठी शताब्दी ईसा ईसा मसीहा के भी 600 सालों पहले की बात है, जब गंगा यमुना दोआब और बिहार में लोहे की प्रचुर मात्रा के कारण यहाँ पर उत्पादन होने लगा लोहे के हथियारों का, औजारों का, है ना, औजारों का इतना इस्तेमाल होने लगा, उत्पादन होने लगा, तो यहाँ पर जो राजा थे उनकी शक्ति में वृद्धि हुई और आगे चलकर ये राजा महाजन पदों के राजा बन गए, क्योंकि ये इतने सारे औजारों से क्या करते थे, अपनी सेना अपनी सेना में वृद्धि करते थे, अर्थात सेना को शक्तिशाली और वृद्धि अर्थात शक्तिशाली बनाते थे इन हथियारों की मदद से, है ना। और किसी भू क्षेत्र पर आक्रमण कर लेते, जैसे किसी जनपद पर आक्रमण कर लिया, और आक्रमण करने के बाद में इस जनपद को अपने साम्राज्य में मिला देते थे, है ना, अपने देश में, साम्राज्य का मतलब अपने देश में मिला देते थे, है ना। तो ये राजा महाजनपद राजा कहलाते थे, है ना। अब बात की मैंने ये दोआब क्या मतलब होता है, दोआब, दोआब का मतलब है दो नदियों के बीच की भूमि, है ना। यहाँ मैंने बात की एक तो गंगा और दूसरी नदी की बात की मैंने यमुना। इस नदी के बीच का जो भाग होता था, जैसे ये नदी गंगा इधर से आ रही है और ये नदी ऊपर यमुना इधर से आ रही है, आगे चलकर इन दोनों का पानी इलाहाबाद में इकट्ठा हो रहा है ना। अब यहाँ बीच में जो जमीन छूट गई है, इस जमीन को दोआब कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों? दोआब, है ना। कितना सिंपल है दोआब के बारे में। तो हम बात करते हैं महाजनपदों का उदय कैसे हुआ कि गंगा और यमुना और ये जो ये नदियां जहां बहती थी, इसके बीच में बहुत सारी जमीन जो उपजाऊ थी ना, वहां पर प्रचुर मात्रा में लोहे की खदानें अर्थात खाने खोजी गई और इन खानों से लोहा निकलता था और लोहे से बहुत सारे औजारों का निर्माण होने लगा दोस्तों। और ये औजारों का निर्माण होने के बाद में हथियारों का निर्माण होने लगा और जो भी राजा इन दो क्षेत्रों पर आक्रमण करता और आक्रमण करने के बाद में इस खान पर अटैक, खान पर अपना अधिकार स्थापित करके अपनी सेना में बहुत सारे हथियारों की सप्लाई करता था। इसके माध्यम से वह किसी जनपद पर आक्रमण करके उस जनपद को अपने साम्राज्य में मिला देता था। इसे ही अपन कह सकते हैं महाजनपदों का उदय हुआ ऐसे, है ना। अब बात करते हैं उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल का मतलब है जब ऋग्वेद की रचना हो गई थी, ऋग्वेद की रचना हो गई थी और अन्य तीन वेदों की रचना होने वाली थी। तो ये अन्य तीन जो वेद थे, कौन से? सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ये इन तीनों की जो रचना है ये उत्तर वैदिक काल में हुई है। उस समय ये ना जनपद का, जनपदों का निर्माण अब महाजनपदों में बदल गए। अर्थात कह सकते हैं कि ना उत्तर वैदिक काल में जनपद जो थे वो महाजनपदों में बदल गए दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये जानकारी। तो मेरे प्यारे शेर शेरनियों, कितनी अच्छी जानकारी आपको यहाँ बैठे मिल रही है। अब बात करते हैं आगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अपन ने अभी महाजनपद का उदय के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब मैं आपके सामने बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय और जैन ग्रंथ भगवती सूत्र के बारे में भी अध्ययन कर लेते हैं। ये दोस्तों जो बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर जो निकाय हैं, ये बौद्ध धर्म में सबसे बड़ा ग्रंथ है दोस्तों, सबसे बड़ा ग्रंथ। और ये जो भगवती सूत्र हैं ये भी सबसे बड़ा ग्रंथ है जैन धर्म में दोस्तों, है ना। इन दोनों ग्रंथों में 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है दोस्तों। अर्थात महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी जब थे उस समय 16 महाजनपद थे दोस्तों। इसलिए इन ग्रंथों का उल्लेख, इन ग्रंथों में इन 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है मेरे प्यारे दोस्तों। अब बात करने वाले हैं वर्ण। वर्ण से पहले अपन बात करते हैं ऋग्वेद की रचना। ऋग्वेद की रचना कैसे हुई और ऋग्वेद के बारे में थोड़ा सा अध्ययन वापस कर लेते हैं। हमने पढ़ा था जब वैदिक संस्कृति थी, वैदिक काल था, है ना, वैदिक काल में ही ऋग्वेद की रचना हुई, है ना। इसके बाद तीन अन्य वेदों की रचना हुई।
इसके बाद तीन अन्य वेदों की रचना हुई। ऋग्वेद के बाद तीन तीन वेदों की रचना हुई जो उत्तर वैदिक काल में हुई। हमने पढ़ा था सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। मेरे प्यारे दोस्तों, ये तीन वेदों की रचना उत्तर वैदिक काल में हुई दोस्तों। एकमात्र वैदिक काल में ऋग्वेद की रचना हुई है ना। और 16 जनपदों, महाजनपदों का उल्लेख अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र में भी मिलता है दोस्तों। अब बात करते हैं आगे सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद के बारे में। वेदों में पुरोहितों या ऋषियों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान अर्थात कह सकते हैं महायज्ञ, है ना, और उनके संपादन की विधियां बताई गई। किन किन वेदों में? सारे चार जो चार वेद बताए हैं, इन चारों वेदों में ऋषि मुनियों और पुरोहितों ने, है ना, कोई भी अनुष्ठान कहें या महायज्ञ के, इसको कैसे संपन्न किया जाए, इसके बारे में सारी विधियां इन वेदों में बताई गई दोस्तों। अब बात करते हैं उत्तर वैदिक काल में समाज में कई समूह थे, अर्थात वर्ण व्यवस्था की बात करने वाले अपन, है ना। देखो, उत्तर वैदिक काल में जब इन तीन वेदों की रचना हुई उस समय समाज में कई समूह थे जिनमें पुरोहित थे, योद्धा थे जो युद्ध में भाग लेते थे, पशु, किसान थे, है ना, पशुपालक थे जो पशुओं को पालते थे, व्यापारी थे, शिल्पकार थे। शिल्पकार का मतलब है मूर्ति बनाने वाले, श्रमिक और मछली पकड़ने वाले तथा जंगल में रहने वाले शिकारी और भोजन संग्राहक, अर्थात भोजन की तलाश में भोजन को इकट्ठा करने वाले लोग भी उस समय समाज में थे और कुछ निर्धन लोग अर्थात गरीब लोग भी उस समय थे। तो इन पुरोहितों ने, इन ऋषियों ने इन सारे लोगों को चार वर्ण में बांटा। कितने वर्ण में बांटा मेरे प्यारे दोस्तों? चार वर्ण में बांटा। और चारों वर्णों का अध्ययन हमने पिछली क्लास में किया है, जो आपको याद आ रहे होंगे। यहाँ पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन चारों वर्णों में इन सारे व्यक्तियों को शामिल किया गया। अब बात करते हैं पुरोहित कौन होते हैं। पुरोहित जो जो धार्मिक यज्ञ या महायज्ञ को संपन्न करवाता था उसे पुरोहित या पंडित कहते थे उस समय, है ना। जैसे ये पुरोहित क्या कार्य करते थे? अध्ययन अध्यापन का कार्य करते थे। अगर कहें तो ये ब्राह्मण लोग ही थे, है ना। तो ये लोग क्या करते थे? अश्वमेध यज्ञ करवाते थे, राजसूय यज्ञ करवाते थे, है ना। बहुत सारे यज्ञों को संपन्न कराने की जिम्मेदारी इन पुरोहितों को होती थी। और किसी राजा का राज तिलक करवाना, है ना, ये राज तिलक भी कौन करवाते थे? ये पुरोहित लोग ही करवाते थे मेरे प्यारे दोस्तों। अब बात करते हैं इन सारे वर्णों के बारे में। ये चार जो वर्ण मैंने बताए ये कौन कौन से वर्ण थे। लेकिन इन लोगों को पुरोहितों ने कर्म के आधार पर चार भागों में बांटा था, अर्थात जो व्यक्ति जैसा काम करेगा वैसा ही उसे वर्ण दिया जाएगा। जैसे जो मिट्टी का काम करता था उसे मूर्तिकार कहा गया, अर्थात कुम्हार कहा गया। जो लोहे का कार्य करता था उसे क्या बोला गया? ये तो लोहा, लोहार है, है ना। जो युद्ध में योद्धा की तरह काम करता था उसे क्षत्रिय कहा गया, अर्थात जो रक्षा करने का कार्य करता था, है ना। अब इनको डिटेल में बात करते हैं। ब्राह्मण लोग कौन थे? ब्राह्मण ये लोग वेदों का अध्ययन और अध्यापन का कार्य करते थे दोस्तों, है ना। और क्षत्रिय वे लोग थे जो लोगों की रक्षा करना और शासन करने का कार्य करते थे। लोगों की रक्षा करना और शासन करने का कार्य ये लोग करते थे। अब बात करते हैं वैश्य। वैश्य का अर्थात है जो व्यापार करने का कार्य करते थे, व्यापार अर्थात कह सकते हैं लेन देन का कार्य। अब लेन देन का कार्य देखो, एक तो है ना पशुपालक भी करता है दोस्तों, और एक किसान भी करता है, क्योंकि वो अपनी फसल का क्या करता है, आदान प्रदान भी करता है, बेचता भी तो है, है ना, विनिमय भी करता है, विनिमय। अब बात करते हैं शूद्र। ये शूद्र वे लोग थे जो समाज में सबसे नीचे पायदान में इन लोगों का स्थान था और ये निम्न कार्य करते थे, और ये निम्न कार्य करने के साथ में इन तीन वर्णों की भी सेवा करने का कार्य करते थे। कौन? शूद्र लोग। इसलिए इन्हें कि किसी भी प्रकार का कोई भी अधिकार प्राप्त नहीं था। शूद्रों को अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था तथा औरतों को भी शूद्रों के समान माना गया। देखो दोस्तों, मैं औरत औरत वे कौन सी औरत, केवल शूद्रों की औरत की औरतों की बात नहीं कर रहा हूं मैं दोस्तों, ये औरतें इन चारों वर्णों की औरतें थी, इसलिए इन्हें शूद्रों के समान ही माना गया। अर्थात इन्हें भी किसी भी प्रकार का आ, कोई भी महायज्ञ करने का अधिकार नहीं था दोस्तों, है ना। कह सकते हैं उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की स्थिति अच्छी नहीं थी। उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की स्थिति अच्छी नहीं थी, अच्छी नहीं थी, ये याद रखना मेरे प्यारे दोस्तों, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, है ना। और शूद्रों को वेदों का अध्ययन करने का अधिकार नहीं था, है ना। अब शूद्र वे लोग ही थे जो तीनों वर्णों की सेवा का कार्य करते थे, इन्हें समाज में अच्छा नहीं माना जाता था। ये केवल अपने खुद का जीवन यापन कर सकते थे और विवाह करके ये अपनी संतान, संतान प्राप्ति के कार्य करते थे, लेकिन इन्हें कोई भी अनुष्ठान करने का अर्थात धार्मिक अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था दोस्तों, है ना। अब बात करने वाले आगे हमारे कुछ पॉइंटों की। तो दोस्तों आगे हमारा पॉइंट है पुरातत्वविद द्वारा खोजे गए नगर और बस्तियां। दोस्तों हमारे वैज्ञानिकों की बात करें, इतिहासकारों की बात करें, इन्होंने भारत में जगह जगह खुदाई की। क्या की दोस्तों? खुदाई। और इस खुदाई में उन्हें बहुत सारी वस्तुएं मिली जो हमने आगे की क्लास में पढ़ा है सभ्यता में, है ना। लेकिन जब इन्हें ऐसी वस्तुएं मिली जिनका संबंध इन्होंने प्राचीन काल में बताया, प्राचीन काल से बताया, है ना दोस्तों? तो इन्होंने जनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की। दिल्ली में पुराना किला, अर्थात दिल्ली का जो पुराना किला, उसकी इन्होंने खुदाई की। उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, अर्थात कह सकते हैं दिल्ली का एक प्राचीन नाम है खांडव, हस्तिनापुर भी नाम आता है। देखो दिल्ली का एक प्राचीन नाम है हस्तिनापुर, है ना। और हस्तिनापुर के पास में एटा के पास जंतरजी खेड़ा, सॉरी अंतरजी खेड़ा, इसमें भी खुदाई की गई। इन्हें बहुत सारी वस्तुएं जो मिली जिनका संबंध इन्होंने प्राचीन काल से बताया। खुदाई से पता चला कि लोग झोपड़ियों में रहते थे उस समय के, और मवेशियों और अन्य जानवरों को पालते भी थे, है ना। और वे चावल, गेहूं, धान, जौ, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसलें भी उगाते थे दोस्तों, है ना। कितनी सिंपल जानकारी मिल रही है कि खुदाई से ये पता चल रहा है कि ये जो लोग होते थे उत्तर वैदिक काल के जनपदों के लोग होते थे, वे झोपड़ियों में रहते थे, मवेशियों को चराते थे, अन्य जानवरों को भी पालते थे और खेती कार्य भी करते थे, जिसमें प्रमुख फसलें गेहूं, चावल, धान, जौ, गन्ना, तिल और सरसों जैसी फसलें वे उगाते थे। दोस्तों हमारे पुरातत्वविदों विदों को बहुत सारी वस्तुएं भी मिली जिसमें मिट्टी के बर्तन भी इन्हें मिलते हैं, जिस पर जिस पर चित्रकारी की गई थी दोस्तों। देखो दोस्तों, ये जो चित्र मैंने यहाँ बता रखा है, इस चित्र का नाम है धूसर पात्र। ये धूसर पात्र इसलिए कहते थे क्योंकि इसके ऊपर चित्रकारी की गई, जो आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर। ये चित्रकारी किया हुआ ही मिला है दोस्तों। और ये जो बर्तन था ये बहुत बड़ा था, इसमें एक ही कोई सामान या कि भोजन की सामग्री इसमें इकट्ठा की जाती थी और किसी त्योहार विशेष के दिन इसमें भोजन दूसरों से दूसरों को भोजन इससे परोसा जाता था दोस्तों, है ना। तो इसे धूसर पात्र कहते थे उस समय। धूसर पात्र क्यों? क्योंकि इसमें चित्रकारी की गई थी, इसलिए इसका नाम धूसर पात्र पड़ा दोस्तों। अब बात करेंगे आगे की जानकारी के बारे में दोस्तों। तो प्यारे दोस्तों, अपन महाजनपद की कहानी पढ़ने वाले हैं। करीब 2500 साल पहले कुछ महाजनपद या जनपद अधिक शक्तिशाली हो गए, है ना। इन्हें महाजनपद क्यों कहा जाने लगा? क्योंकि इन्होंने दूसरे जनपदों पर अटैक किया और अटैक करने के बाद में इसे अपने साम्राज्य में मिला दिया, तो ये क्या कहलाए? महाजनपद कहलाए, है ना। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी और कई राजधानियों में किलेबंदी भी की गई थी। क्यों किलेबंदी क्यों की गई? क्योंकि सुरक्षा की दृष्टि से हमेशा राजा की राजधानी में ही हत्या हो सकती है। देखो, आप अगली क्लास में पढ़ने वाले हैं, एक आएगा चंद्रगुप्त मौर्य, इसका एक चाणक्य भी आएगा, इसका जो प्रधानमंत्री था, है ना। ये चाणक्य का नाम भी आप सुनेंगे, है ना। चाणक्य क्या करता था कि चंद्रगुप्त मौर्य को पहले शासक बनाया, इसके बाद में ये खुद इसका प्रधानमंत्री बन गया, है ना। और इस चंद्रगुप्त मौर्य की सुरक्षा के लिए हमेशा गुप्तचर व्यवस्था रखता था और किसी भी मतलब रात्रि के समय चंद्रगुप्त मौर्य को किसी भी कमरे में एक या दो दिन, अर्थात एक रात्रि से ज़्यादा टाइम तक किसी भी कमरे में वो रखता नहीं था, है ना। तो सुरक्षा की दृष्टि से, और वो राजधानी में ही है ना राजा को रखता था, क्योंकि राजधानी ही सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण थी। और इस राजधानी के चारों ओर एक विशाल परकोटे का निर्माण किया गया था। परकोटा मतलब दीवार, है ना, जो आप यहाँ पर कौशाम्बी की दीवार देख रहे हैं दोस्तों, है ना। तो ये सुरक्षा की दृष्टि से इन दीवारों का निर्माण किया गया था, है ना, जो चारों ओर लकड़ी और बड़ी बड़ी ईंटों और पत्थरों की ऊंची दीवारें बनाई गई थी। बड़ी बड़ी दीवार जो किससे, पत्थरों और ईंटों से बनाई जाती थी और जो सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण थी। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए किलों का निर्माण किया। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर और अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे, है ना। तो देखो, एक तो है सुरक्षा की दृष्टि से और अपनी राजधानी की, राजधानी को समृद्धि अर्थात राजधानी को समृद्ध दिखाने के लिए भी ये लोग बड़ी बड़ी विशाल दीवारों का निर्माण करते थे। तो ये आप देख रहे हो जो कौशाम्बी का जो किला है उसकी एक दीवार है। वर्तमान में कौशाम्बी का जो किला है उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में स्थित है, है ना। जब भी आप जाएं एक बार जरूर विजिट करें दोस्तों। अब बात करते हैं आगे। नोट, राजा सेना रखता था। देखो भाई, इतनी बड़ी, इतने बड़े महाजनपद का राजा बन गया, सम्राट बन गया। अब वो सम्राट तो बन गया तो उसे अपनी सुरक्षा के लिए सेना भी रखनी पड़ेगी। और सेना भी कैसी दोस्तों, स्थायी रेगुलर सेना रखनी पड़ेगी, स्थायी सेना रखनी पड़ेगी। और स्थायी सेना को क्या देना पड़ेगा दोस्तों, वेतन देना पड़ेगा स्थायी सेना को, है ना। और वेतन किसके रूप में देगा, मुद्रा के रूप में, सिक्कों के रूप में देगा। और उस समय की बात करें तो महाजनपद के समय जो सिक्के यूज में होते थे, जो वेतन दिया जाता था, वो पंचमार्क सिक्कों में दिया जाता था। पंचमार्क का मतलब या आहत सिक्के, आहत का मतलब वही होता है जो ऐसे सिक्के जिन्हें पीट पीट कर बनाया गया था, अर्थात इनको बहुत सारी सारी हथौड़े की चोटें सहन करनी पड़ती थी और इनकी आकृति टेढ़ी मेढ़ी हो सकती थी, इसलिए इन्हें पंचमार्क सिक्के कहते थे, इन्हें आहत सिक्के भी कहते थे। और ये भारत के सबसे प्राचीन सिक्के होते थे दोस्तों। अब बात करते हैं महाजनपद के समय कर व्यवस्था क्या थी। देखो भाई, राजा इतनी बड़ी सेना रखेगा, इतना बड़ा साम्राज्य रखेगा, इतने बड़ी कह सकते हैं यहाँ पर कर्मचारी रखेगा, तो कर्मचारी वगैरह रखेगा तो राजा को इन कर्मचारियों को वेतन भी देना पड़ेगा, है ना। तो वेतन देने के लिए क्या करेगा वो, कर व्यवस्था लागू करेगा पूरे साम्राज्य में, पूरे महाजनपद में, है ना। विशाल किलेबंदी, इतने बड़े बड़े किले बना दिए राजा ने, इतनी बड़ी सेना रख दी, है ना। तो राजा के पास में बहुत सारे कर्मचारी भी होते थे और उनके वेतन और राज्य की समृद्धि के लिए राजा उनसे कर भी लेता था, है ना। कर मतलब टैक्स, आपको टैक्स तो समझ में आ रहा होगा, जैसे अभी वर्तमान में एक एक जो वस्तु और सेवा कर लगा हो जिसका नाम जीएसटी जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर, जिसे good goods and service tax कहते हैं दोस्तों, है ना? तो उस समय की बात करें तो कर व्यवस्था भी महाजन पद के समय हुआ करती थी। सबसे पहले अगर बात करें तीन या चार जो मैंने यहाँ लगा रखे हैं, वो कर वेरी इंपॉर्टेंट थे, जो फ़सलों पर लगाए गए थे, क्योंकि अधिकांश महाजनपद की जो जनता थी, वे सब किसान थे और खेतीबाड़ी का कार्य करते थे, है ना? तो राजा क्या करेगा? इन किसानों से ही है ना कर वसूल करेगा इनकी फ़सलों पर। दूसरा जो पशुपालक होते जो पशुओं को पालने का कार्य करते थे, उनके उनके द्वारा जो जानवर पाले जा रहे हैं और उन जानवरों से जो उत्पादन हो रहा है, अर्थात दूध दूध है, घी है, मक्खन वगैरह, इनका जो उत्पादन हो रहा है, इसके ऊपर राजा क्या लेगा? कर लेगा इनसे, है ना? और जो व्यापारी हैं, जो सामान का क्या करते हैं, वस्तु विनिमय करते हैं, है ना, खरीदना बेचना करते हैं, उनको भी अपने सामान पर क्या देना पड़ेगा? कर देना पड़ता था उस समय। और जो शिकारी लोग होते, जो शिकार करते थे, जो संग्राहक थे, इनको स्वतंत्र रखा ज़रूर रखा ज़रूर रखा जाता था, स्वतंत्र, अर्थात ये जंगल में जाकर स्वतंत्र शिकार करते थे, है ना, और भोजन इकट्ठा करते थे, लेकिन इन्हें जंगल से प्राप्त वस्तुओं पर कर भी देना पड़ता था राजा को, है ना। तो राजा किसी को भी इतना स्वतंत्र नहीं छोड़ता था कि कोई भी व्यक्ति राजा के बिना आज्ञा के, है ना, विचरण कर सके। ऐसी आज्ञा किसी व्यक्ति को नहीं थी उस समय दोस्तों। अब बात करते हैं आगे दोस्तों, कितनी सिंपल जानकारी दोस्तों। अब बात करते हैं कौशाम्बी के किले की दीवार, जो एकदम क्लियर मैं आपके सामने लेकर आया हूं। ये देख लीजिए, ईंटे की, ईंट की दीवार लगी हुई, बड़े बड़े पत्थर यहाँ लगे हुए जो दीवार पे लग रहे हैं, है ना। सुरक्षा की दृष्टि से ऐसी दीवारें बनाई जाती थी दोस्तों। आज भी है कौशाम्बी के किले की दीवार जो इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में है। अब है दोस्तों आगे कृषि में परिवर्तन आया दोस्तों। राजा ने इतनी बड़ी सेना रखी, इतना बड़ा कर्मचारी व्यवस्था रखा उसने और कर की व्यवस्था रखी, तो राजा क्या करेगा, कृषि में भी परिवर्तन करेगा। उस समय लोहे का प्रयोग होने लगा। देखो लोहे का प्रयोग होगा तो वो जो हल यूज में लेगा, है ना, लकड़ी का हल, उसके आगे लोहे का फाल लगाएगा, लोहे का, ताकि अधिक से अधिक जमीन की जल्दी खुदाई हो जाए, अर्थात हल जुताई हो जाए। जुताई का मतलब खुदाई, हल से जुताई होती है दोस्तों। जब है ना लकड़ी के हल पर लोहे का फाल लगाया गया तो लोहे से जल्दी ही जमीन की जुताई हो जाती थी दोस्तों, है ना। अब उसके साथ में फसल की पैदावार को बढ़ाने के लिए रोपण कृषि की जाने लगी, है ना। भाई जुताई होगी तो जल्दी से जल्दी क्या करेंगे, रोपण कृषि करेंगे, अर्थात बीजों को जल्दी बोना स्टार्ट करेंगे और वर्ष में तीन बार पैदावार लेगा राजा, मतलब किसान वर्ष में तीन बार पैदावार लेगा फसल से, है ना, जिससे राज्य की आय में वृद्धि हुई। राजस्व का मतलब होता है राज्य, राजा जो अपने राज्य से राज्य से जो कर लेगा उसे राजस्व कहेंगे। क्या कहेंगे? राजस्व कर कहेंगे। अब है मगध का उत्थान। देखो मगध का उत्थान कैसे हुआ, इसके पहले मैं आपको थोड़ी सी जानकारी आ, मैप के माध्यम से देना चाहूंगा दोस्तों, है ना। देखो मैंने बताया था आरंभ में जब ये वीडियो स्टार्ट हुआ था कि 16 हमारे संस्कार होते हैं, है ना, और 16 ही महाजनपद थे, है ना। उसका देखो मैं एक मानचित्र लेकर आया हूं भारत के मानचित्र में, देख लीजिए। तक्षशिला, अंग, मगध, कौशल, वज्जी, है ना, सुरसेन, मत्स्य, अवंती, है ना, मगध वगैरह, ये 16 महाजनपद थे दोस्तों उस समय, है ना। और सबसे शक्तिशाली कौन हो गया था? जो मगध हो गया था। और मगध के साथ में एक वज्जी नाम का भी एक जनपद था, वो भी बाद में जाकर शक्तिशाली हो गया था। इसके बारे में भी अपन थोड़ी देर से अध्ययन करेंगे। आप आराम से इस मैप को देखिए, है ना, कैसे है ना बड़े बड़े जनपद महाजनपद में कैसे मिल गए। कौशल है, है ना, वत्स है, चेदी है, अवंती है, मत्स्य है, कुरुक्षेत्र है, सुरसेन है, सॉरी कम गांधार है, ठीक है, मगध है और चंपा है, ये तो राजधानी है दोस्तों। देखो आ, जो भी महाजनपद थे उनकी राजधानियां भी होती थी दोस्तों। जैसे अगर मगध की बात करें तो मगध की दो राजधानी हुआ करती, पाटलिपुत्र और राजगृह, है ना। अगर बात करें वैशाली की राजधानी थी लिच्छवी, है ना। कौशल की राजधानी थी मल, ठीक है। वत्स की राजधानी थी प्रयाग या कौशाम्बी, और चेदी की राजधानी थी, चेदी की राजधानी कौशाम्बी भी हो सकती थी, है ना। और अवंती की राजधानी उज्जैन ही होती, जिसे आज उज्जैन कहते हैं, उज्जैन, ठीक है, जो नर्मदा नदी के किनारे है दोस्तों। अब बात करने वाले हैं अपन वापिस मगध के उत्थान की दोस्तों। मगध कैसे अचानक इतना शक्तिशाली हो गया दोस्तों। मगध लगभग 200 सालों के भीतर मगध सबसे शक्तिशाली जनपद बन गया, क्योंकि यहाँ के जो राजा थे वो इतने ज्यादा शक्तिशाली हो गए कि इन्होंने अपने पड़ोस के राज्यों पर, मतलब कि जनपदों पर अटैक किया और उन्हें उन जनपदों को अपने साम्राज्य में मिला दिया और एक शक्तिशाली मगध का उत्थान कर दिया इन्होंने। देखो मगध जहां पर स्थापित था वो गंगा और सोन नदी के किनारे बसा हुआ था, और गंगा और सोन नदी के किनारे क्या थी? उपजाऊ भूमि थी, अर्थात दोआब जमीन थी। और दोआब जमीन बहुत ही क्या क्या होती है? उपजाऊ जमीन होती है दोस्तों, है ना दोस्तों। तो मगध से होकर बहती थी ये दो नदियां, गंगा और सोन नदियां, और मगध को कई प्रकार से इनसे लाभ होते, जैसे इन नदियों से यातायात की व्यवस्था स्थापित हुई, जल वितरण प्रणाली, अर्थात लोगों को, अर्थात मगध के वासियों को सिंचाई के लिए नहरों की, नहरों, नहरों से लाभ हुआ, है ना।
बात करें जमीन को उपजाऊ बनाने में नदियों की महत्वपूर्ण भूमिका थी, क्योंकि इनको पानी हर समय मिल जाता था। तो कृषि में कृषि में सुधार होगा, कृषि में पैदावार बढ़ेगा। मगध का एक हिस्सा जंगल से होकर भी, मतलब जंगल से भी भरा हुआ था, अर्थात जहां पर दो नदियां आकर मिलती है इसके आसपास बहुत ज्यादा जंगल का निर्माण हो जाता था। अर्थात कह सकते हैं अपन मगध के पास में बहुत ज्यादा उपजाऊ भूमि थी और बहुत सारे हरे भरे जंगलों का निर्माण हुआ। तो मगध का एक हिस्सा जो राज्य के रूप में उभरा और एक हिस्सा जंगल के रूप में उभरा दोस्तों, है ना। इन जंगल में जंगली हाथी रहते थे दोस्तों, जंगली हाथी, है ना। अब अब मगध के राजाओं ने इन जंगलों पर आक्रमण करके इन जंगल को अपने अधिकार में कर दिया और यहाँ पर जो लोग होते थे इनको हाथियों को पकड़कर इन्हें प्रशिक्षित प्रशिक्षित करके ट्रेनिंग देकर इन हाथियों को राजा, मगध के राजा अपनी सेना में भर्ती कर देते थे और युद्ध के समय अधिक से अधिक हाथियों की संख्या युद्ध में रखते थे ताकि आगे वाले की जो आक्रमण करने वाली जो सेना है वो भयभीत हो जाए इन हाथियों की चिंकार से। अर्थात हाथी दहाड़ते नहीं दोस्तों, हाथी चिंकारते हैं दोस्तों, इनकी सूंड से जो आवाज आती है वो चिंकारना कहते हैं इनको, है ना। तो हाथियों की इतनी विशाल सेना देखकर ही आगे वाला आक्रमणकारी वो पीछे घबरा जाता था और वापस उल्टे पैर दौड़ जाता था दोस्तों, है ना। तो इन जंगलों से हाथियों को पकड़कर इन्हें ट्रेनिंग दी जाती थी और सेना के काम में लगाया जाता था। तथा इन्हीं जंगलों में बहुत सारी खाने, सॉरी, इन्हीं जंगलों से लोहे की खाने मिली दोस्तों, लोहे की। देखो भाई, जहां लोहे की खाने होती है, जब राज्य के राज्य का यहाँ पर प्रभाव स्थापित हो जाता है तो इन लोहे की खानों पर भी इनका अधिकार हो जाता है। और लोहे से क्या बनते दोस्तों? औजार बनते दोस्तों। और औजारों के बाद में और क्या बनते हैं? हथियार बनते दोस्तों, है ना। तो मगध के राजा ने इन औजारों से इन लोहे के लोहे के उत्पादन को बढ़ाया और हथियारों का अधिक से अधिक संख्या में वृद्धि की और अपने सेना को बहुत सारे सुसज्जित हथियार दिए ताकि सेना को युद्ध में किसी भी प्रकार की हानि ना हो और आक्रमणकारी पर विजय प्राप्त कर सके। तो कितनी इंपॉर्टेंट जानकारी मगध के बारे में मैंने आपको दी है दोस्तों। अब बात करते हैं आगे की। दोस्तों आपको मैंने मैप समझा दिया, सोलह महाजनपद थे, है ना, और सोलह ही हमारे क्या होते दोस्तों उस समय, आज भी होते हैं दोस्तों, संस्कार होते हैं दोस्तों, है ना, आपको याद रखना है। और एक मैप को एक बार वापस अब आराम से देख लीजिएगा दोस्तों। अब बात करते हैं आगे। मगध के दो बहुत ही शक्तिशाली शासक शासकों की भूमिका भी होती थी। मगध को हर संभव प्रयास ये लोग क्या करते थे, मगध को शक्तिशाली बनाने का प्रयास करते थे, जिसमें से बिंबिसार नाम आता और एक अजात शत्रु। देखो हर्यक वंश के दोनों राजा हुए थे, हर्यक वंश, हर्यक वंश के ये दोनों राजा हुए थे। इन्होंने मगध को शक्तिशाली बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है अपनी। एक तो था बिंबिसार, एक था अजातशत्रु, है ना। अजातशत्रु का अर्थ भी यही होता है जो कभी, अर्थात अपन कह सकते हैं जो कभी हारता नहीं है, है ना। इन दोनों दोनों के समय मगध की राजधानी राजगृह और पाटलिपुत्र थी, है ना। अब बात करते हैं अन्य शासकों की तरह इन्होंने भी अपने मगध को हर प्रयास से अपने मगध को शक्तिशाली बनाया। अब बात करते हैं सिकंदर का सपना जो भारत में अधूरा रहा। देखो भाई, एक बेबीलोनिया का अपन बात करते हैं, यूनानी शासक। एक यूनानी शासक था जिसका नाम था सिकंदर। सिकंदर के बाद में, सिकंदर के बारे में यह कहा जाता है, सिकंदर बचपन में युद्ध करने के सपने देखता था और इसी युद्ध की लालसा में बचपन में ही है ना, वह एक ज्योतिषी के पास जाता है दोस्तों। ऐसी कहानियां मैंने भी सुनी दोस्तों, मैं आपको बताता हूं और आपको भी ये कहानी सुनकर बहुत मजा आने वाला दोस्तों। तो सिकंदर क्या करता है, एक ज्योतिषी के पास जाता है और कहता है कि ज्योतिषी महाराज आप बताइए मेरे हाथों की लकीरें क्या कहती है। तो उस लकीर उन लकीरों को देखकर ज्योतिषी कहता है, बच्चे तेरे तो कोई लकीर ही नहीं है, किसी भी प्रकार का आपका राजयोग नहीं है, अर्थात आप कभी भी राजा नहीं बनेंगे। तो उसी समय सिकंदर को गुस्सा आया, उसने अपनी कटार निकली निकालकर अपने ही हाथों में लकीरें बना दी दोस्तों और बताया, देखो मार, देखो ज्योतिषी, अब मेरे हाथों में लकीरें आ गई क्या? फिर वो ज्योतिषी देखकर इतना भयभीत हुआ और उसने कहा कि आप जरूर एक दिन विजेता बनेंगे। यह कहकर सिकंदर बड़ा होता गया बाद में और इसने अपने यूनान पर यूनान पर अपने किसी मतलब कह सकते हैं बेबीलोनिया पर वह राजा बन गया और कुछ समय बाद में वह भारत की ओर कूच करता है। अर्थात सिकंदर विश्व विजेता बनने की राह में आगे बढ़ता है और आगे बढ़ते हुए वह भारत में आ जाता है और भारत में भी व्यास नदी के किनारे तक आ पहुंचता है। लेकिन मगध की ओर जब वो कूच करने का जब सपना करता है, अर्थात कहते हैं मगध की ओर जब वो कूच करने करना चाह रहा था, उसी समय उसके सिपाहियों ने, अर्थात यूनानी शासक सिकंदर के सिपाहियों ने ही इनकार कर दिया मगध पर आक्रमण करने से। क्यों? क्योंकि मगध के राजा के पास में इतनी ज्यादा शक्तिशाली सेना थी कि आ, क्योंकि यहाँ के सिपाहियों के पास में पैदल सेना, हस्त सेना, हस्त मतलब हाथी सेना और सुसज्जित हथियारों वाली सेना भी थी मगध के शासक के पास में। ये सारी बातें जब यूनानी शासक के सिपाहियों को पता लगी तो उन्होंने मगध पर आक्रमण करने से इनकार कर दिया। इसलिए सिकंदर वापस लौट गया यूनान, लेकिन बेबीलोनिया के पास में उसकी मृत्यु हो जाती है, है ना। तो ये बात सिकंदर के बारे में थी दोस्तों। अब बात करते हैं आगे।
वजी संघ, देखो ये तो हमने मगध के बारे में पढ़ा। मगध के साथ में ही एक और महाजन महाजनपद था जिसका नाम था वजी। ये वजी भी मगध के बाद में शक्तिशाली हो गया, क्योंकि वजी में जो शासन व्यवस्था थी वो गणतंत्रात्मक व्यवस्था थी। गण या कहते हैं संघ, संघ वाली प्रशासन वाली सेना थी। अर्थात एक ही राज्य के बहुत सारे राजा हुआ करते थे। बोले एक राज्य मान लेते हैं वजी एक अकेला राज्य है ना, लेकिन इस वजी का एक राजा नहीं होगा, एक से अधिक राजा होंगे जो मिलकर शासन करेंगे वजी पर, है ना। तो देखो बात करते हैं, मगध के पास ही वजी का राज्य था जिसकी राजधानी वैशाली वर्तमान में बिहार है दोस्तों। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे। गण और संघ क्यों कहते हैं? क्योंकि छोटे छोटे गणों को मिलाकर अर्थात छोटे छोटे सदस्यों को मिलाकर एक गण का निर्माण किया गया और गण जाकर आगे चलकर संघ में बदल गए और आगे जाकर ये वजी एक बड़े संघ में बदल गया। और यहाँ वजी का कोई एक राजा नहीं होता था दोस्तों, वजी के एक से अधिक राजा हुआ करते थे और वही एक साथ मिलकर शासन करते थे, एक साथ मिलकर सभाएं करते थे, एक साथ मिलकर महत्वपूर्ण फैसले करते थे दोस्तों। ये अपन पढ़ते हैं इसमें, है ना। तब बात करते हैं गण का अर्थ क्या है, है ना। कई सदस्यों वाले समूह के लिए प्रयोग किया जाता था गण का शब्द, और इस व्यवस्था में एक से अधिक राजा एक साथ शासन करते थे, एक साथ महत्वपूर्ण फैसले लेते थे। संघ का अर्थ है संगठन या सभा, है ना। जब गण की व्यवस्था स्थापित हुई तो सभा अर्थात संघ की भी व्यवस्था स्थापित हुई इसी के साथ में, अर्थात सारे व्यक्ति जो एक राजा ना होकर 10-12 राजा मिलकर एक साथ फैसले, एक साथ सभाएं आयोजित कर कर महत्वपूर्ण फैसले लेते थे। ये वजी की शासन व्यवस्था थी दोस्तों। ये जो व्यवस्था दोस्तों करीबन 1500 सालों तक चलती रही वजी में, लेकिन जब जब गुप्त शासकों ने जब आक्रमण किया वजी पर, तो ये सारी व्यवस्था का अंत हो गया दोस्तों। गुप्त शासकों ने वजी का अंत करके इसे गुप्त शासकों के साम्राज्य में मिला दिया, है ना दोस्तों। तो आपको कैसे कैसे इतनी अच्छी जानकारी यहाँ मिल रही है ना। इसी के साथ में हमारा अध्ययन आज का अध्याय खत्म हुआ। आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं, हमारी क्लास को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।
Vinay classes की प्लेलिस्ट के लिए आपको यूट्यूब के सर्च में जाना है, ऊपर लिखना है Vinay Classes और सर्च करना है। इसमें आपको मेरा चैनल दिखाई देगा, चैनल में आपको जाना है। इसके बाद में यहाँ पर देखो होम, वीडियोज़ और प्लेलिस्ट का ऑप्शन है। तो इस प्रकार से आप मेरी प्लेलिस्ट पा सकते हैं।